Faraday's second law of electrolysis की बात करते हैं जी। फैराडे ने ये हमारे पास सेकंड लॉ दिया था, ठीक है, और किस हवाले से दिया जी? Electrolysis, यानी कि इलेक्ट्रिसिटी को यूज करते हुए, इलेक्ट्रो जैसे कि वर्ड Electrolysis, अ, जो है वो किससे निकला है जी? इलेक्ट्रो हमारे पास करंट से निकला है या इलेक्ट्रिसिटी से निकला है, इलेक्ट्रिसिटी जिस तरह से हम कहते हैं। तो, अ, यानी कि करंट को यूज करते हुए या इलेक्ट्रिसिटी को यूज करते हुए हमने किसी चीज को ब्रेक करना है, क्योंकि लाइसिस का जो मीनिंग है हमारे पास क्या है? To break. अब जो भी हम इसके अंदर, अ, कंपाउंड्स ले रहे होंगे, हमारे पास क्या है जी, बीकर के अंदर हमने कोई कंपाउंड लिया हुआ है, सोल्यूशन लिया हुआ है, जिस तरह हमारे पास कॉपर सल्फेट है और सिल्वर नाइट्रेट है, ठीक है, इनके हमने सोल्यूशंस बना लिए और एक्वस फॉर्म में बनाए, इसके साथ हम एक्वस लिख लेते हैं। कोई भी चीज जो, अ, वाटर के अंदर डिसॉल्व हो या वाटर के अंदर हम उसका सोल्यूशन बनाए तो उसके साथ हम क्या लिखते हैं जी, ए क्यू लिखते हैं। इसको थोड़ा सा मैं यहाँ पर चेंज करके लिख देती हूँ जी, ए क्यू, ठीक है, यानी कि एक्वस फॉर्म में हम ले रहे हैं। अब होता क्या है जी, अ, जैसे ही हम इसमें से ये बैटरी हमें रिप्रेजेंट कर रही है, जो पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल से यहाँ पर हमने दिखाया हुआ है जी, ये छोटा हमारे पास, हम छोटी सी यूं करके अगर लाइन ड्रॉ करते हैं तो उसका मतलब होता है ये नेगेटिव टर्मिनल है, और अगर बड़ा, बड़ी वाली लाइन हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो इसका मतलब है ये पॉजिटिव है। इसी तरह से फिर छोटा और फिर बड़ा वाला हमने रिप्रेजेंट किया तो पॉजिटिव टर्मिनल हमारे पास ये बड़ी वाली लाइन रिप्रेजेंट कर रही होती है, और ये जो छोटी सी लाइन आपको बहुत सारे सर्किट्स में नजर आएगी वो नेगेटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी को रिप्रेजेंट कर रही है। अब जो हमारे पास इलेक्ट्रोड, ये जो मेटल की बनी हुई है, ये लोहे की भी हो सकती है, घर में जो हम आयरन वगैरह यूज कर रहे हैं लोहे की चीजें, एल्यूमिनियम की भी बनी हुई हो सकती है या, या किसी भी मेटल की हो सकती है, कॉपर के कॉइन्स वगैरह जो रेडिश ब्राउन कलर के हमारे पास रुपए वाला सिक्का होता है उसकी भी बनी हुई हो सकती है। तो ये हमने दो रॉड्स यूज की हुई हैं मेटल की, ठीक है, इनको हम इलेक्ट्रोड कहते हैं। अब ये जो बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से जो हमारे पास इलेक्ट्रोड जुड़ी हुई है उस पर नेगेटिव चार्ज होता है। क्या हमें शो कर रहा है कि किसी भी जगह हमारे पास कोई चीज अगर न्यूट्रल होती है तो हम कहते हैं वहां पर इलेक्ट्रॉन जिस पे नेगेटिव चार्ज है और प्रोटॉन जिस पे पॉजिटिव चार्ज होता है वो इक्विवेलेंट होते हैं, बराबर होते हैं। लेकिन इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ मूव कर रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पर इलेक्ट्रॉन की क्वांटिटी ज्यादा है, ये वायर के थ्रू हमने इसको इस इलेक्ट्रोड से जो है मिलाया हुआ है, ठीक है जी। तो इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट ही बेसिकली हमारे पास क्या है, करंट है या इलेक्ट्रिसिटी है या इलेक्ट्रो जो वर्ड है हमारे पास इसी वजह से है। अब वो जब इसमें दाखिल होगा तो इसको क्या कर देगा जी, नेगेटिवली चार्ज। अब इस सोल्यूशन के अंदर हमारे पास दो आयंस बनेंगे, लाइसिस होगा यानी कि कंपाउंड जो है ब्रेक होगा, तो कॉपर यहाँ पर हम लिखते हैं जी कॉपर प्लस टू के अंदर हमारे पास बन जाएगा, ठीक है। इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट है या वैलेंसी है, यानी कि ये अपने साथ जो है सल्फेट को अटैच करता है और सल्फेट जो है S O four negative ion में कन्वर्ट हो जाएगा, वो इस तरफ जो है हमारे पास अट्रैक्ट होगा, ठीक है।
यहाँ पर हमारे पास ऐसा भी होता है कि अब पॉजिटिव आयन जैसे ही बना तो ये हम क्या कह रहे हैं जी, ये इसकी वैलेंसी है। कॉपर जिस तरह से हमारे पास पीरियोडिक टेबल में अवेलेबल होता है, अगर हम देखें तो ये हमारे पास टू बी ग्रुप में होगा, ठीक है, या हम ग्रुप के हवाले से इसकी वैलेंसी नंबर को जो है वो बताते हैं, ठीक है। तो दूसरी तरफ अगर हम देखें तो सिल्वर नाइट्रेट है, यहाँ पर क्या होगा जी, अगेन हमारे पास कंपाउंड जो है ब्रेक होगा, सिल्वर और नाइट्रेट के अंदर दो आइंस हमारे पास जो है वो कन्वर्ट हो जाएंगे, बन जाएंगे। तो हम कहते हैं सिल्वर आयन जो है जिसके ऊपर प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट होता है, या ये इसकी वैलेंसी वन है, ठीक है जी, तो ये वन बी ग्रुप में पीरियोडिक टेबल में अगर हम देखें तो अवेलेबल होता है, ये इसकी तरफ जो है वो अट्रैक्ट होगा। अब जितनी जितनी इसकी अमाउंट यहाँ पर जो है वो ग्राम्स में आती जाएगी, हम करंट एक जैसा देते जाएंगे यहाँ से, तो इस वाले चैम्बर में और इस वाले चैम्बर में कॉपर जो इसके ऊपर अटैच हो रहा था और सिल्वर जो इसके ऊपर अटैच हो रहा था, यानी कि अमाउंट जो इसके ऊपर कलेक्ट हो रही थी वो डिफरेंट होगी, ठीक है जी। तो हम जो एलिमेंट्स को स्टडी कर रहे होते हैं, हम जो आयंस को स्टडी कर रहे होते हैं जो इस इलेक्ट्रोड के ऊपर जो है वो हमारे पास डिपॉजिट हो रहे होते हैं, उसकी स्टडी के हवाले से ही फैराडेज ने अपना सेकेंड लॉ दिया, जो कि ये कहता है कि हमारे पास जो सीरीज ऑफ अगर इलेक्ट्रोलाइट अवेलेबल हो और उसमें से हम एक जैसा, सबके अंदर से एक जैसा करंट जो है गुजारे हो। लेट सपोज जैसे मैंने करंट के लिए बताया था हमने कि हमारे पास जो यूनिट होता है वो क्या होता है जी, एम्पेयर होता है, ठीक है। तो हम कहते हैं कि जिस तरह हम आटा या चीनी घर में लेकर आ रहे हैं तो हम कहते हैं केजी में हम मेजर करते हैं, पांच किलोग्राम है या दस किलोग्राम है। इसी तरह से जो करंट आ रहा होता है उसका यूनिट हम क्या लिखते हैं जी, यहाँ पर मैं लिख देती हूँ एम्पेयर में हम उसको बता रहे होते हैं। अब करंट हम सब में इसमें से जो दो सोल्यूशन हमारे पास हैं, बहुत सारे भी हो सकते हैं, तीन भी हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं, हमने इसी तरह से उनको अटैच किया होता है जी, एक वायर उनके दरमियान में लगाई होती है और फिर वापस बैटरी के साथ जो है वो एक वायर उनकी जुड़ रही होती है। तो एक जैसा करंट देने से उनकी जो हमारे पास क्वांटिटी यहाँ पर डिपॉजिट हो रही होती है वो डिफरेंट होता है, ठीक है, हर एक की जो है वो डिफरेंट होती है। तो जैसे इसको हम क्या कहते हैं जी, इसको हम कहते हैं equivalent mass, यानी कि जितना हमारे पास मैस उसका डिपॉजिट हो रहा था उसको हम कहते हैं equivalent mass, और वो किसके बराबर होता है, वो उसके एटॉमिक mass ऑफ एलिमेंट, यानी कि जितना भी हमारे पास एलिमेंट का मैस होता है उसको हम करते हैं जी किससे, हम डिवाइड कर देते हैं उसकी वैलेंसी से, यानी कि जो अभी मैंने बताई कि ऑक्सीडेशन जो स्टेट होती है या जिस ग्रुप में वो हमारे पास पीरियोडिक टेबल में अवेलेबल होते हैं वो भी हम उसको वैलेंसी कहते हैं, यानी कि जितने एलिमेंट से या जितने आयनिक स्पीशीज से वो कंबाइन हो रहा होता है उस पर रिस्पेक्टिव जो हमारे पास चार्ज होता है, इस हवाले से हम उसकी वैलेंसी की बात करते हैं, ठीक है। तो सिल्वर पे हमारे पास क्या है जी, मैं यहाँ पर लिख देती हूँ सिल्वर, क्योंकि पॉजिटिव वन से रिप्रेजेंट किया है तो सिल्वर की वैलेंसी क्या हो जाएगी जी, वन होगी, ठीक है। ये वैलेंसी के हवाले से मैं बात कर रही हूँ, चले मैं यहाँ पर लिख देती हूँ जी, इसको थोड़ा सा हम इधर कर देते हैं जी, ये हमारे पास वैलेंसी ऑफ सिल्वर की हवाले से बात हो रही है, ठीक है। इसी तरह से अगर मैं कॉपर को देखूं तो मैंने क्या लिखा हुआ है जी, उसके ऊपर प्लस टू उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट है। पीरियोडिक टेबल के हवाले से भी हम इसको जान सकते हैं, तो यहाँ से हमें पता चल गया इसकी वन है और इसकी टू है। अगर इस फॉर्मूले में हम पुट करें तो इक्विवेलेंट मास हम जो है वो दोनों एलिमेंट्स का निकाल सकते हैं। जो ये दोनों मेटल्स हमारे पास इलेक्ट्रोड के ऊपर डिपॉजिट हो रही हैं जी, उसको हम जो है बता सकते हैं। अगर इक्विवेलेंट मास ऑफ हम बात करें किसकी जी, चलें हम सिल्वर की पहले बात कर लेते हैं, तो हमारे पास क्या आएगा, इसका जो मास होता है, एटॉमिक मास होता है, वो वन ओ एट होता है, ठीक है जी। तो ये आ गया हमारे पास वन ओ एट, ठीक है। और ये क्या बता रहा है, इसकी वैलेंसी को हमने इससे डिवाइड किया तो हमारे पास कितना आ गया जी, वन से हमने डिवाइड किया तो वन ओ एट ग्राम इसका इक्विवेलेंट मास आ गया, ठीक है। तो हम कह रहे हैं कि यहाँ पर जो सिल्वर मास जो है उसका कितना इस पे डिपॉजिट होगा जी, वो वन ओ एट ग्राम डिपॉजिट होगा। चलें अब ऐसा करते हैं, यहाँ पर चलें हम सिल्वर लिख देते हैं, ऑफ सिल्वर की बात कर रहे हैं, सिल्वर को एजी के सिंबल से हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अगेन अब इक्विवेलेंट मास हम निकालना चाहते हैं किसका जी, हम निकालना चाहते हैं कॉपर का, ठीक है। तो हम यहाँ पर लिखते हैं इक्विवेलेंट मास और इसको फिर हम रिप्रेजेंट करते हैं जी किससे, कितना हमारे पास उसका नॉर्मली जो हम पीरियोडिक टेबल के अंदर ही उसका जो मास यूज कर रहे होते हैं वो कितना होता है जी, सिक्सटी थ्री पॉइंट फाइव। अब इसकी चूंकि वैलेंसी हमारे पास या ऑक्सीडेशन स्टेट ही हमें बता रही है कि मजीद अपने साथ इस तरह के आयन को कंबाइन करता है जिसकी माइनस टू होती है वैलेंसी, या फिर हम कहते हैं कि इस इसके पास इतनी कैपेबिलिटी है कि मजीद दो अपने बॉन्ड बना सकता है, ठीक है। जैसे इसकी एग्जांपल मैं लिखूं सी यू सी एल टू, ठीक है, दो क्लोरीन को अपने साथ अटैच करके कॉपर क्यूप्रस क्लोराइड ये बना देता है। तो इससे भी हमें पता चल रही है इसकी वैलेंसी क्या है जी, टू है। तो इसलिए हमने इसके मास को डिवाइड किया जब, तो हमारे पास क्या आ गया जी, हमारे पास इक्विवेलेंट में आया टू से हमने डिवाइड किया सिक्सटी थ्री पॉइंट फाइव को, तो हमारे पास आ गया है इसकी जो अमाउंट कलेक्ट हो रही है इस इलेक्ट्रोड के ऊपर वो कितनी है जी, वो हमारे पास है थर्टी वन पॉइंट फाइव ग्राम। तो हम देख रहे हैं कि दोनों की जो है वो डिफरेंट है, यानी कि इसकी ज्यादा अमाउंट कलेक्ट हो रही है सिल्वर की और इसकी जो है वो हमारे पास कम अमाउंट कलेक्ट हो रही है। करंट हमने एक जैसा देना है, यहाँ पर मैं लिख देती हूँ जी ऑफ कॉपर सी यू से हमने रिप्रेजेंट किया। लेट सपोज करंट हमने दिया था, यहाँ पर हम लिख देते हैं जी हमारे पास था ये फाइव एम्पेयर, लेट सपोज फाइव ए से रिप्रेजेंट कर देते हैं, ठीक है जी। तो अब अमाउंट दोनों की डिफरेंट है, यहाँ पर ज्यादा इसकी अमाउंट कलेक्ट हो रही है सिल्वर की, क्योंकि उसकी हमने जब इक्विवेलेंट मास को डिटरमिन किया इस फॉर्मूले से, तो वो यही कहता है कि सीरीज ऑफ बीकर अगर हम अटैच कर दें जिसमें इलेक्ट्रोलाइट्स हों, तो जो हमारे पास रिस्पेक्टिव एलिमेंट जो कि इलेक्ट्रोड के ऊपर स्टोर हो रहा होता है वो हर एक का डिफरेंट होता है, ठीक है।
चाहे हम सेम करंट अप्लाई कर रहे हैं, एक जैसा ही करंट उनमें से गुजार रहे हैं, लेकिन उनकी जो equivalent mass कलेक्ट हो रही होती है ग्राम में, वो दोनों की जो है या बहुत सारे एलिमेंट्स की जो हमारे पास बीकर में मौजूद होते हैं उनकी डिफरेंट होती है। तो यही है जी हमारे पास Faraday's second law of electrolysis.